तो मुखमत्रे एहमन सुरेन के विधायक परतीनी धी पंकज मिस्रा को एडी ने गिरफतार कल किया था, कुटबाली थाना में कल रखा था और साथ दिन का रिमांड आज जब कोट में उन्हें पेसी की गई तो मांगी गई एडी के तरब से लेकिन कोट ने छे दिन की के लिए आज कल से यह लागू होगी और 26 तारिक तक जो है वह है एडी की रिमांड पर रहेंगे क्या कुछ कहा है वकील ने यह देखिए इसमें अच्छली क्या है ना हम एक ची बता रहता है इसमें हम रिमांड लोयर है हम परसनल उनके लोयर नहीं है है किपने दिन का रिमांड फिर उसके बाद शॉन दिन रिमांड मांग सकते हैं अभी छे दिन का मिला हुआ है सर इसमें आभी तो यहां से प जी म याए इनके नेराइ में यहां से ले जाया जा रहा है 7 दिन की मुआ की गई थी लेकिन 6 दिन का जो है मांग किया गया है और देख ल péri-चार चाहरे पर आप देख सकते हैं तो लगातार पूस्टाच चल रही है और जो अब यहां से कोड से उनको आगे जो है ले जाया जा रहा है तो लगतर कुरथाच स्वास्थ का हावाला ईनकी और से दी गईiros। लेकिन उसके बाप जुद यहां आज इनकी मुश्चिले अब कम होती हुई नहीं दिख रही है और आगे जो है इनको यहां से ले जाया जा रहा है कोट में तेसी के बाद चुकि कल कोटवाली ठाना में रात और आज जो है अब यहां से कोट से इन्हें ले जाया जा रहा है छे दिन की नियाई खिरासत में लिये गए मुखमंतरी के विधायक परतिनिध अभी पंकज मिस्रा को न्याले में प्रोडीस किया गया न्याले ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद इनको 6 दिन के लिए और आज एक दिन जुडिशिल कस्टडी में भेजा गया और कल से 6 दिन के लिए इडी कस्टडी में इनको भेजा जाएगा झाल झाल